वो अश्लील वीडियो बनवाता कौन था? उसका खुद का पती बनवाता था? उसको नाइटी पे नंगा डांस कराता था? उसको गुरूप में बैठके दारू पिलाता था? तुम खुद अपनी बीवी को नंगन अवस्था में परोस रहे थे तब तुम्हारी मर्दानगी कहा मफं से उसके चेहरे पे ना तनाव दिक्षाह ना आसू दिख रहे हैं ना गम दिख्रहे कहीं से वह लड़का दुख ही लगत आativो यूतूब पर पैसे का माने के लिए मैं इसकदर गीर अ कि व्यूज पाने के लिए कूछी soshal media पर अपनी पत्नी को दिखा रहा है तो फ्ह पिशनूराज नहीं था घर में, उसका कहना हम तो रात में स्टूडियो में, तो इस्टूडियो में क्या कर रहा था है रात को जाके, आराम से घर में सोता, चैन से जैसे सोता था, और तुम बड़े प्लान से उसको मारे, मार के स्टूडियो चले गया, और स्टूडियो जाने जो लड़की एक रात पहले ये वीडियो बनाती है कि कल मैं अपने ससुराल जा रही हूं वो घर बनाया हुआ मेरा है वो घर में रहने का अधिकार मुझे है मुझे कौन रोक सकता है और विष्णू तुम्हारे पैसे से मुझे कोई मतलब नहीं मैं इतना कमा लूँगी कि मैं अपने बच्चे को पाल लूँगी मुझे भीख मांगना पड़े तो मैं भीख मांग लूँगी लेकिन बच्चे को पैसे से कमाऊंगी जो चौबिस घंटे भी नहीं होते हैं उस वीडियो को शायद पोस्ट किये और चौबिस घंटे के अंदर वैसी और अतार कर लेगी आपको लगता है जिसको आतर करना रहता है न वो एक वीडियो बना के मरता है कि मैं मर तो फिर मालती को किस ने मारा है рафत वो लो वुष्णूराज नहीं था घरमे घरमें । वालाव जा दो कहना है। वालाप्त चुडियो एक हम तो लोगे रात धरमें। वुष् भीका वालाब था दोता है। सुश्डियो में चाहराम तो बहान सेब अनग मारें बार के श्टूडियो चले गया और इस्टूडियो जाने के बाद आते हो भोर में और सब को पांच वजे से खबर करते हो मालती मर गई आप देखे जब उसको पूरा सिंदूर भर के ऐसे से हिला रहा है हिला रहा है देखा है आपने उसके चेहरे को आपने विश्टू के चेहरे को देखा है कहां से उसके चेहरे पर ना तनाव दिख रहा है ना आसू दिख रहा है ना गम दिख रहा है कहीं से वो लड़का जो है काफी पहले से और्जुन के साथ में प्रेम परसंग चला था इसलिए वो भी मालती चाह रहे थी कि हमारा साधी और जुन से हो जाए उसके बाद एक पती के द्वारा अपनी पतनी का साधी और जुन नाम के ब्यक्ति से कराया जाता है तो यह आपको लगता है कि सच नही मतलब एकदम पक्षदर बाते होनी चाहिए किसी के एक पक्ष में नहीं है मालती ने भी एक वक्त में अपने वीडियो को चलाने के लिए हर लेवल का वीडियो बनाया तो आज की रेट में थोड़ा अच्छे वीडियो बनाने लगी थी लेकिन यह तो गलत है ना अब तो व में बैठके दारू पिलाता था उसको सारा चीज करता था उसका अशलील डांस पेश करवाता था तुम खुद अपनी बीवी को नंगन अवस्था में परोस रह थे तब तुम्हानी मर्दानगी कहां चली गई थी और आज जरा सा अर्जुन से बात कर ली तो तो तुम्हारा मर्दान की जग्या तो ऐसे पती निठले निकम में जो बीवी के कमाई पे चलते हैं ऐसे पती का अपना खुद का कोई आउकात नहीं होता है यह अपनी बीवी के पीछे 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 उनका चेहरा देखके चमकाते हैं उनके चेहरे को आगे बढ़ा तो बिल्कुल सही बात है और वही हटाया ही गया है इन तमाम चीजों में एक चीज जो सामने आई है गोरकपुरिया भोजी जो अच्छा करने के चकर में बुरा हो गया उसके हाथ से तो वो गई अच्छा करने लेकिन हो गया वो क्या विश्णु ने अगर अपनी बीबी की गंदगी का चार वीडियो डाला होगा तो वो हर घंटे वीडियो डालना चालू करती तो वो में घर के विवाद को सोचल मेडिया पर लाना ये कहां तक सही है क्योंकि देखा जाए कि गुरकपुरिया बहुजी को लेकर बात करें तो वो कहती है कि हमारे वजासे 200 से ज्यादा चैनल बना के लोग रोजगार पा रहे हैं नंगना वस्था में लड़कियों को तुम अच्छी चीज सिखाओ ना यार तुम उन महिलाओं से कुछ प्रेड़ना क्यों नहीं लेती हो जो महिलाएं आज तुम्हारे घर में तीन-तीन बेटिया हैं तुमको समझ में आ रहे हैं तुम मा बहन की गाली बख रही हो आर एफ ज कितनी भड़ी हैसाल उन दो гораздо कमें मेडिया में बोल नहीं सकते हैं वैसी गालिं तुम वह देती। महरी बच्ची हैं सीख रही हो तुम क्या परोस रही हो तुम आज एक संप्छे विका के रूप में अपने आपको परोस रही हो तुमने क्या किया है यह समझ मेरहा है, कितना लिपापोती करोगी उसके उपर तुम्हें जब लगा कि एक गल्ती वह आपने भी बहुत सारा वारोप लगा रही है कि बीना मानुई हमारे सामने क्या है हम तो पांच लाग चार लाग महीना कमा लेते हैं हमारे सामने एक मिनट भी नहीं लएगी हम हर महीने इतने सारे लोग का हमेशा मदद करते हैं यही है देखे जो यह कहा गया है ना अधजल गगरी छलकत जाए यह ऐसा ही महिलाओं के लिए शब्द कहा गया है और जो नव धनाड होते हैं वो इसी तरह के फूहर होते हैं आप लोग कहते हैं कि हमेशा जब भी महिलाओं के साथ कुछ गलत होता है तो हमेशा नयाए के लिए आप लोग खरे होते हैं करने का हमने एक ही निसकर्ष निकाला है अब हमारी मिटिंग हो रही थी आपस में हम एक पिया फाइल करने जाएंगे यूटूबर्स उनके लिए मतलब इंडिया में जितने यूटूबर्स है वो लोगों उनके चैनल्स पे कंट्रोलिंग कुछ ऐसा कानून बनाया जाए ये क करना है ये नहीं करना है ये करना है ये नहीं करत ना है ताकि यह जैसे ही कोई वल्गरिटी आए वो चैनल अब अपने आप सेंट्रल दौरॉरब ब्लॉक कर दिया जाए तो वस इसको लेकर अप लोग आवाज उठाएंगे पहले के समय में देखा जाए तो यूटूब जो है बहुत सारे अच्छे लोग अपने टैलेंट को यूटूब के माद्यम से दिखा रहे थे लेकिन आज के इस आधुनिक समय में अगर देखा जाए तो लोग यूटूब पर पैसे कमाने के लिए मैं इस कदर गिर गए कि व्यूज पाने के लिए कोई सोचल मेडिया पर आके अपनी पतनी को दिखा रहा है अभी मैंने देखा किया सोना बाबू बेबी करके बाबू की बेबी हाँ चैनल नाम याद नहीं एक दिन ऐसी स्क्रॉल फिर मैंने ध्यान से देखा हम लिए यह तो पती-पतनी जो बंद कमरे में प्राइविट वक्त होता है पती-पतनी का उसको सोचल मीडिया पर दिखा रहा है तो वो क्या कर रहा है उस पे भी कानूनी कारवाई होनी चाहिए तुम एक महिला की इज़त को परोस रहे हो जो कि तुम्हारी पतनी है तो ऐसे मर्दों को क्य कहा जाएगा जो इस तरह से पतनी की इज़त बेच बेच के एक तरह से यह हुआ ना भड़वागिरी कर रहे है इस तरह के मर्द जो अपनी पतनियों को नंगा नचवाते हैं और उसकी कमाई खाते हैं दूसरा क्या बोलेंगे गाली निकलता है ऐसे मर्दों के लिए पात कर की थी गुरकपुरिया कि उसके सारी बातों को अपने अपने चैनल से अनेता बने के तो गलत था वो इससे नहीं करना चाहिए था इसको अगर नया दिलाना है तो यह थाना जाती आईयों से मिलती चाशिट जमा कराती या कुछ और मदद करती तुम अगर उसको हेल्प की थ हैं तो क्या सो वीडियो हमारे आते हैं क्या एक दो आ जाते हैं जो चाहते हैं उनका हम दिखा देते हैं लेकिन इस तरह हर चीज को मीडिया मिलाना जरूरी है क्या दोनों मिया भी बी क्या बोल रहा है क्या लड़ रहा है क्या घर में जगड़े होते हैं यार लेकिन मीडिय मिलाना जरूरी है कि इन बातों को बिलकुल नहीं अब देखा जाये तो मालती इस दुनिया में नहीं है लेकिन बिस्नु जो है कस्टडी के बाद जेल भेडिये गा और बहुत जल्द बिस्नु जो है रिहा हो जाने वाला है क्योंकि कोई परसासन के पास सब्सक्राइब अभी कि अचानक अभी बोल रहे है कि मेरा यूटूब चैनल डिलीट हो रहा है मेरे वीडियो जिलीट हो रहे है तो भाई तुम जब किसी के लिए इतना जादा हर किसी को एक तराजू में मत तौलो ना आदमी अगर इतना हम काम कर रहे हैं पूरे देश में तो कुछ न कुछ कि अचытर वी में है तो ठीक है यह संघठन सिफी न दी का नहीं है यह संघठन हमारे सब का भी हम लोग सुछ चार वजने से देव घर गयाए ते की ना बीना मानुई एक महिन करते हैं सुछ तरिखने दृपास ब्लदूख को उसका केस देखने जा रही हूं उसको में लाके दिखाएंगी गुरगपुरिया भाजी के पास ले जाऊंगी वहां का case मैं है अगर इस तरह के जो महिला गन्दी चीजे समाज में परोस रही है उसके रोक लगाना कही न कही समाज का काम है आप अगर किसी गलत चीज़ को बढ़ावा देंगे कहीं न कहीं वो बढ़ावा आपके घर के बाल वच्चों को एफेक्ट करेगा तो हमें रोकनी की जरूत है और हमें रोकना चाहिए इस मामले को लेकर बहुत सारे लोग को बहुत कुछ सिखने की भी जरूत है इस मामले को लेकर अगर हम बात करें तो इसमें मालती चोहान की कई न कई मौत हो गई इसके पीछे बहुत सारे लोग यह भी बता रहे हैं कि मालती को बिष्नू ने मारा हाला कि ये मामला जो है जांच का भी सह है इसको लेकर आप लोग क्या सोचते हैं अपने राहे में जरूर दे आप मारे सांच चुरे रहें बहुत बहुत धन्यवाद